अपने दुकान का सारा विमल मेरे हवाले कर दे तुने अगर कोई भी चालाकी करने की कोशिश की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा तेरा बाप याद छोड़ कर गया था कि तेरी मा टकले पाप का नाम मतले वो विमल नहीं खाने देता था उसे जान से मर दिया मैंने चल्दी विमल लावरना तेरे टकले पर विमल धुक दूँगा भाई साब घाटे का सौदा नहीं है उसे जितना विमल चाहिए उसे दे दीजे फिए वो विमल थुक कर हमारी टकले को लाल न कर दे सिर्फ दो दिन हुए हैं बिना विमल खाय हुए तुझे खुददार बन विमल के बिना क्या हालत बना रखी है देख थुके हुए गुटके की तरह लग रहा है ऐसा क्या रखा है तेरे विमल में गुटका ही तो है मामूली सा नहीं राजा विमल के लिए तो जाना जीर है केशर के हर एक दानी की कसम साले विमल थुक थुक के ये बजन के प्लेट लाल कर दिये तुने मेरा पेंट का खर्चा बच गया भविश्यवानी कर रहा हूँ अगर ऐसे ही विमल खाते रहेगा न तो कंपनी वाले खुच चल के तेरे घर आएंगे विमल का ब्रांड मेस्टर बनाएंगे विमल के फैन भगवान मानेंगे तुझे लिख के ले ले विमल नहीं खाया है तो तडप रहा है तू चिंता मत कर कसरत करने दे फिर विमल के लिए पाच रुपे देता हूँ पड़नाम सर रजनी गंदा लिया जाए हुजूर मैं रजनी गंदा नहीं खाता इस्पेसल गुटका है यह गुटका नहीं हुजूर यह तो अमरीत है मैं शिर्फ विमल खाता हूँ भीमल वो तो बचता ही नहीं है साहब सबेरे सबेरे ही सारा भीमल अक्षह सर खरीद कर लेकर चले जाते हैं हुजूर पर आप कल आईए न रखेंगे न चार-पांच पैकेट आपके लिए बचा के रखेंगे चार-पांच पैकेट से क्या होगा तो कहिए न हुजूर, पूरा पेटी भिजवा देते हैं आपके घर पे, अस्टॉक मंगवा लेंगे, ठीक है भिजवा देना, आप कमाल के हैं सर, नया टपरी खोलाओं साहिब, अच्छा चल रहा है, चाय, सिगरेट, गुटका सब बिखता है, आप भी लिजिए ना एकदम म वाला विमल रखे हुए हैं, और पूरा बाजार में सबसे सस्ता में बेचते हैं, आप हमारे पे बहुत एहसान किया हैं साहिब, ये टपरी खोलने के लिए लोन दिलवाए हैं, वरना इस गरीब को कहां से लोन मिलता, एक बार तो हमारे दुकान का विमल जरूर खाईए साह ठीक है, तीन पेटी पैक कर दो